दस दिन तक इस नुस्खे को अपनाने से आपको पूरी जिंदगी में हार्ट अटैक नहीं आएगा और ना ही आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा और ना ही दिल से जुड़ा कोई भी अन्य रोग आपको होगा। दोस्तों, अभी दो तीन दिन पहले ही हमारे पड़ोस में एक व्यक्ति की हार्ट अटैक से मौत हो गई। जब उनके बारे में पता चला तो उनको पता ही नहीं था कि उनको हार्ट से जुड़ी कोई बीमारी है। दोस्तों, ऐसा उनके ही नहीं बल्कि 90% लोगों के साथ होता है। इसलिए आज हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, लोगों को पता उस टाइम चलता है जब उनका हार्ट फेल हो जाता है। आखिर ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों, हमारे पास ना तो इतना धन है और ना ही इतना समय है कि हर महीने जाकर अपनी जांच करवाएं कि क्या-क्या बीमारियां हैं, क्योंकि ये जांचें बहुत अधिक महंगी हैं और ऐसा करना हर किसी के लिए संभव नहीं है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए इसका ही इलाज लेकर आए हैं। यदि आप 10 दिन तक इस नुस्खे का सेवन करते हैं तो आपको पूरी जिंदगी कभी भी हार्ट अटैक, कोलेस्ट्रॉल और दिल से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा। बस आपने करना क्या है कि साल में 10 दिन इस नुस्खे का पालन करना है और एक साल के लिए आप हार्ट अटैक से मुक्त। फिर अगले साल 10 दिन तक इस नुस्खे को अपनाएं और फिर अगले साल आप हार्ट अटैक से मुक्त। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस नुस्खे के बारे में। दोस्तों, जिस मनुष्य को लगे कि वो स्वस्थ है वो तो साल में सिर्फ एक बार ही जब भी लौकी का मौसम आता है उस मौसम में सुबह सो जाने के बाद एक गिलास लौकी का रस निकालकर उसमें एक नींबू डालकर और उसमें 50 ग्राम आंवले का रस मिलाकर नियमित सेवन करें। हाँ, आपको ध्यान रखना है कि जब आप लौकी का रस निकालें उस समय लौकी को पहले काट कर चेक कर लें कि कहीं लौकी कड़वी तो नहीं, और यदि लौकी कड़वी है तब आपने उसका जूस नहीं पीना है और ये काम आपने लगातार 10 दिन करना है। दूसरा, जिस मनुष्य को हार्ट में ब्लॉकेज हो या बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो, ब्लड प्रेशर भी बहुत अधिक रहता हो, उसके लिए एक महीने तक रोजाना एलोवेरा जूस 50 एम एल उसको पीना है और ये ऊपर वाला नुस्खा भी अपनाना है लौकी के जूस वाला, और उसके साथ में उसको हर रोज अर्जुन की छाल का काढ़ा भी पीना है। अभी हम आपको आगे बताएंगे कि किस तरीके से आपने ये सभी सेवन करना है। तीसरा, अगर कोई व्यक्ति हार्ट की समस्याओं को लेकर बहुत अधिक विकट स्थिति में हो तो उसको ऊपर वाले दोनों नुस्खे तो अपनाने ही हैं, इसके साथ में यूनानी नुस्खा भी अपनाना है। हम इसको बनाने की विधि आपको बताते हैं, लेकिन ये बना बनाया भी मार्केट से मिल जाता है, उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। दोस्तों, इसके लिए आपने एक कप अदरक का रस, एक कप लहसुन का रस, एक कप नींबू का रस और एक कप सेब का सिरका लेकर इनको धीमी आंच पर गर्म करना है। और जब ये चार भाग जलकर एक रह जाए, तब अगर आपने 400 ग्राम है तो जब जलकर 300 रह जाए तो उसमें 300 ग्राम शहद मिलाकर हर रोज सुबह शाम दो दो चम्मच लेकर एक गिलास हल्के गुनगुने पानी में घोलकर उसका आपने सेवन करना है। दोस्तों, आजकल हर गांव शहर में चाय पीने का ही रिवाज है। ऐसे में चाय पत्ती छोड़कर इसकी जगह आपको अर्जुन की छाल लाकर घर में कूट पीसकर इसकी चाय पत्ते की जगह आपने इसका प्रयोग करना है। इसमें तीसरा हिस्सा अर्थात अगर आपने अर्जुन की छाल 100 ग्राम ली है तो इसमें 30 ग्राम आपने दालचीनी मिलाकर रख लेनी है। जब भी आपने चाय बनानी हो, चाय के पत्ती की जगह इस मिश्रण को आपने डालना है, अर्जुन की छाल और दालचीनी के मिश्रण को, और चीनी की जगह आपने देसी खांड का प्रयोग करना है। और दोस्तों, ये अभी हमने जो ऊपर वाले नुस्खे बताए उनका पालन भी आपने करना है। और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको कभी जिंदगी में हार्ट अटैक नहीं आएगा। अब जानते हैं कि आपने ये पूरा प्रोसेस करना कैसे है। दोस्तों, जब आप सुबह सो जाने के बाद सबसे पहले आपने लौकी का जूस, आंवला और नींबू मिलाकर पीना है। उसके आधे घंटे के बाद में एलोवेरा जूस पीना है और उसके आधे घंटे के बाद में आपने यूनानी नुस्खा लेना है और खाने के एक घंटे के बाद में आपने अर्जुन की छाल का काढ़ा पीना है। अब जानते हैं दोस्तों कि हृदय रोगी खाने की चीजों के साथ क्या परहेज करें, क्या खाए और क्या नहीं खाए। पहले खाने वाली चीजें, गेहूं की रोटी, पुराना चावल, दलिया, मूंग की दाल, मसूर की दाल, फलों में पपीता, अंजीर, खीरा, संतरा, मौसमी, अनार, बेल का फल का सेवन कर सकता है। आंवले का मुरब्बा सुबह शाम भोजन के साथ आपको जरूर खाना है। गाय का दूध, नारियल का पानी, मट्ठा या छाछ, अर्जुन की छाल की चाय आप पी सकते हैं। दूध में इच्छित मात्रा में शहद मिलाकर और 10 से 12 किशमिश के साथ आप सेवन कर सकते हैं। इसके साथ में हृदय रोगियों को किन चीजों को नहीं खाना है उनके बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, भारी, गरिष्ठ, तेज मिर्च मसालेदार और चटपटे तले हुए पदार्थों का आपको सेवन नहीं करना है। मांसाहार, अंडा, शराब, तंबाकू, चाय, कॉफी, पनीर से आपको परहेज करना है। घी, मक्खन, वनस्पति घी, डालडा घी, पाम तेल, मलाई, मावा, डिब्बा बंद खाना, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक और मैदे से बनी चीजों को आपने नहीं खाना है। अचार, पापड़ और चटनी से भी आपने परहेज करना है। तो दोस्तों, यदि आप भी इन नुस्खों को हर रोज सेवन करेंगे तो आपको जिंदगी में कभी भी हार्ट अटैक नहीं आएगा और ना ही हार्ट अटैक से जुड़ी कोई भी बीमारी होगी। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।